हेलो फ्रेंड्स, रेनी सीज़न में आ जाती हैं प्लांट्स में ढेर सारी arial रूट्स। तो arial रूट्स जो कि देखने में बहुत सुंदर भी लगती हैं और कभी-कभी वेस्ट भी लगती हैं, आ, तो ये काम आती हैं प्लांट्स को स्टेबल रखने के लिए, प्लांट्स के ग्रोथ के लिए और न्यू प्लांट बनाने के लिए। और ये क्यों आती हैं रेनी सीज़न में? क्योंकि तब होती है बहुत सारी ह्यूमिडिटी और एयर से मॉइस्चर को आ, लेने के लिए, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए मॉइस्चर को आ, ये रूट्स आती हैं। तो मेरा यहाँ एक Rubber plant है आ, मेरे गार्डन में और उसमें आई हुई हैं ढेर सारी arial रूट्स जो कि मैं दिखा रही हूँ। ये arial रूट्स एक हेयरी स्ट्रक्चर होते हैं और उनमें काफ़ी सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की ताकत होती है। तो ये रूट्स आई हुई हैं तो मैं इसको यहाँ से कट कर रही हूँ प्लांट को और मैं इन रूट्स का फ़ायदा उठाते हुए इसे एक न्यू प्लांट में कन्वर्ट कर दूँगी। तो मेरे हस्बैंड आ रहे हैं इसको कट करने के लिए। तो एक हमने नाइफ़ लिया है और नाइफ़ की हेल्प से हम इस प्लांट को जिस जगह से रूट आई हैं उस जगह से करीब एक डेढ़ इंच नीचे से कट कर रहे हैं। तो हमने एक छोटी सी डाल इसकी कट कर ली है और इसमें से निकल रहा है वाइट कलर का सैप। तो इस सैप के साथ अगर आप इस प्लांट को न्यू प्लांट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ऐसी गलती कभी मत करिए, ये बिल्कुल न्यू प्लांट में नहीं बदल पाएगा। तो हमको इस सैप को सुखाना है। अभी रूट्स काफ़ी लंबी हो गई थी तो मैंने कट करके थोड़ा छोटा आ, कर रही हूँ और हमको इस आ, डाल को जो कि हमने अभी अभी कट करी है कुछ दिन के लिए रखना पड़ेगा। At least two to three days हम इनको एक जगह पे रख देंगे छाँव में इस सैप को सुखाने के लिए, क्योंकि रेनी सीज़न चल रहा है अभी यहाँ पे आ, हवा में बहुत मॉइस्चर है तो इतनी जल्दी सैप सूखेगा नहीं। तो अब हम आपसे मिल रहे हैं तीन दिन के बाद। तो ये तीन दिन के बाद का ही वीडियो है जब हमने इस इनको काट लिया था अपने Rubber plant से इस डाल को। तो इसमें लगे हुए हैं अभी ढेर सारे पत्ते। तो इन पत्तों को भी मुझे रिमूव करना होगा क्योंकि मुझे इससे एक न्यू प्लांट बनाना है इन रूट्स की हेल्प से। तो ये पत्ते काफ़ी सारे हैं इसमें, तो ये मैं इसमें से कट करूँगी और अब ये रूट्स इसमें लगी हुई रहने दूँगी क्योंकि इनका इस्तेमाल मुझे करना है और न्यू प्लांट को बनाना है। तो इसके लिए अब मैं एक पॉट भी लेने जा रही हूँ जो कि मेरे पास पहले से ही रखा हुआ है। इसमें नॉर्मल गार्डन सॉइल है और उसमें थोड़ी सी कंपोस्ट मिली हुई है। तो इस पॉट में ही मैं इस प्लांट को लगाने वाली हूँ। तो इसके लिए हम अभी पहले पत्ते काटने का काम करते हैं। तो आप जितने चाहें उतने पत्ते इसमें से रिमूव कर सकते हैं।
At least two to three leaves हमको छोड़ देनी है इसमें, जिससे कि प्लांट अपना खाना बना सके। तो अभी हम कुछ लीव्स रिमूव कर रहे हैं इससे और बाद में देखते हैं लगाने के बाद कुछ लीव्स और भी मैं इसमें से कट करना चाहूँगी, क्योंकि काफ़ी सारी लीव्स लगी हुई होती हैं तो प्लांट को एक न्यू प्लांट में कन्वर्ट होने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है तो कम से कम लीव्स हमको इसमें छोड़ देनी है। तो अभी हम फ़िलहाल इतनी लीव्स को छोड़ देते हैं और इसको हम इन रूट्स को मिट्टी में दबा देते हैं। इन रूट्स को सारी जो एरियल रूट्स हैं मिट्टी में हम दबा देंगे और ये रूट्स भी काम आएँगी प्लांट के डेवलपमेंट में और न्यू रूट्स भी बन जाएँगी। तो अभी भी रेनी सीज़न चल रहा है तो रेनी सीज़न में जैसे आप कटिंग से कोई प्लांट बना लेते हैं, वैसे ही इस प्लांट को भी मैं डेवलप करने वाली हूँ। तो इसको भी मैं अपने आम के पेड़ के नीचे रखूँगी, जहाँ पर इसको धूप बिल्कुल नहीं मिलेगी या अगर मिलेगी भी तो छन छन की थोड़ी बहुत मिलेगी और अगर बारिश होती है तो बारिश का पानी भी इसको आ, मिलता रहेगा। तो मेरे पास एक न्यू Rubber plant बन जाएगा कुछ दिनों बाद। तो इस तरह से हमने हाथों से दबाते हुए मिट्टी को इस प्लांट को इसमें लगा दिया है। अब ये कुछ दिन बाद एक न्यू प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा और न्यू ग्रोथ शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से arial रूट्स की हेल्प से आप भी एक नया प्लांट बना सकते हैं और अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बना लिया इस प्लांट को। आ, तो अब बारी है इसमें थोड़ा पानी डालने की। तो बहुत दिनों से ये सूख रहा था क्योंकि तो अब इसे पानी की नीड है। जब तक बारिश नहीं होती है मुझे पानी डालना ही है, तो मैं इसमें थोड़ा पानी डाल रही हूँ और इस तरह से हम इसे एक साइड में रख देंगे छाँव वाले एरिया में। तो आज बस इतना ही friends, thank you friends, thank you for watching.